नमस्कार अम्माला फास न्यूज में मैं रिया पांडे आप सभी कास स्वागत करती हूँ तो चलिए नजर डालते हैं कुछ खास ख़बरों पर अम्माला शहर नगर निगम टैक्स वसूली करने के लिए लाया है नई स्कीम टैक्स जमा करने वालों को मिलेगी टैक्स पर 35% की छूट पिछले दो महीनों में नगर निगम दो करोड से भी ज़्यादा का टैक्स कर चुका है वसूल अम्माला नगर निगम की मुहीम के मुताबिक जल्द से जल्द सहर से टैक्स वसूल करना है और अगर कोई भी व्यक्ति टैक्स देने में आसमर्थ रहता है तो उसकी संपत्ती को सील किया जा सकता है टैक्स अफिसर बलबीर ने बताया कि वहाँ लगाता लोगों के स्थान पर जाकर टैक्स वसूली कर रहे हैं और मौके पर जो भी टैक्स जमा नहीं करवाया उसकी बिल्दिंग सीज की जाती है नगर निगम का टारगेट बाइस करोड का टैक्स इकठा करने का है और ऐसे में अब नगर निगम उन लोगों को 35% की छूट दे रहा है जिसका टैक्स नगर निगम में लंबित पड़ा है मोही में प्रपर्टी टैक्स जमा करवाने के लिए सरकार ने 35% की छूट दी है करंटियर में उसका विशेश फैदा उठा सकते हैं लोग अगर वो नहीं समय पर जमा करवाएंगे तो संपत्तिकर सील करने का कार्या जो भी चल रहा है उसको अग्गे अमल में लाया जाएगा जैसे भी निर्देश हमारे अयोक्त महद्या के होंगे उनके अधिश्वां सारंगे की कारवाई जो भी करूनी कारवाई बनती है वो की जाएगी हम लग वग जब से हमारे नए कमिशनर साव आये है सवा दो क्रोड रही क्रोड के करीब टेक्स कलेक्ट कर चुके है और अग्गे भी तेज्जी से ऐसे करे जारी रहेगा उसके लिए हमें संपत्ति सील करनी पड़े या मोके पे वो हमें पैसे दें जैसे भ लो हमें जारी आपोलको हमें रहे हमें जारी आप उसके लिएंगा हमें लो हमें भंड़े लिए हमें लिए और भंगे।